कि नमस्कार दोस्तों मैं लबनीश शर्मा एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल अच्छलाइश शूत्रास पे आज का जो हमारा टॉपिक है वह है वैवसाइड वैवसाइड अपने आप में बहुत महत्तपूर विशह है तो अपने विशह को आगे बढ अचारे मनोश शर्मा जी इनके बारे में वोईस ओफ नेशन चैनल और धरम टीवी के उपर इनके अपने प्रोग्राम भी आते हैं तो सर जादा समयना लेते हैं मैं आपको हैंड़ोवर करता हूं आप प्लीज कि इसके उपर प्रकाश डालें कि वेवसाइड हम कैसे देखे अचारे मनोश शर्मा आप सभी का एस्ट्रो लाइफ सुत्रा प्रोग्राम के अंदर आपका सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों आज का जो विशे हमने चुना वह बहुत जबरदस्त है वेवसाइड का निधारन कैसे करें यह कारेच्षेतर का निधारन कैसे करें यहां प अचारे मूल तिर्कून राशी में सवराशी का केंद्र या तिर्कून के अंदर है तो ऐसा विक्ति जियों भर धन संपद्दा और मान संबान के साथ शशक्त रहेगा और आगे तरकी करेगा यदि डी-वन का सेवन्थ हाउस से लेकर के टैंथ हाउस तक या डी-वन के अंदर तैंथ हाउस से लेकर के थर्ड हाउस तक यदि 5 से 6 ग्रे अगर आपके हैं तो ऐसा विक्ति अधीकतर देखा गया है वह अपना व्यवसाय चुनता है एक चीज दूसरी और महत्पून बा जो होता हूँ बिजनस व्यपारगा होता है तो हमें ये भी देखना पड़ेगा के सेंथ हाउस को रिप्रेजेंट को कर रहा है कारक स्वामी और भावेश वो कहां पे श्तित हैं और छटा भाव जो हमारा इंकी किट करता है वो नोकरी को इंटिगेट करता है शनी उसका कारक ह हमें जरूर जरूर इन चीजों को ध्यान में रखना होगा तभी हमें एक चीज कर निधारन कर सकते हैं कि व्यर्साइट किया कुन सा जाए अब उधारना अर्था कर बात कर रहा हूं जैसे कि बड़े-बड़े जोतिशाचारों ने बुलाएं कि आप जी लगनेश चंद्रम और सूरे से लगन से दशन भहाव को देखे सुधर्शन चकर आप बना लें दशन भहावपन के ओपर देखे कि कोन सा ग्रह ज़्दा एफेक्ट कर रहा है थेंट रह लोट किस के साथ में यूकती कर रहा है इसे आप जान सकते हैं कि व्यक्ति विशेश किस व्य sugars आए इस श इसके अंदर 21 में को बताईए कि दस्रम भाव से कई वर क्या होता है कि चार से पांच प्लैनेट भी कनेक्टेड होते हैं जी जी बिल्कुल उसके कैसे रहेंगे जी जी आपने बहुत अच्छा सवाल किया है कि अगर दश्रम भाव के उपर युक्ती द्रिश्टी अगर दो तीन ये चार ग्रहों के होगी तब क्या होगा तो ऐसा है व्यक्ति एक साथ में दो या तीन व्यक्ता जरूर करता है या फि से जादा डिग्रियां किस ग्रहगी है उसकी इंफ्लेंस जो होगी वह सबसे जादा तैंथ हाॉस के ओपर ओगे एक और चीज आपको बात करता हूं कि तैंथ हाउस में हमें ये भी देखना जरूरी है कि उसमें चर राशे स्थिरिय दीस भाव राशी है एक चीज हमारा उसका अगरा भाव अगर बात करें तो लाब भाव होता है लाब कहां से आएगा पलस में सेकेंड आउस दो धन का भाव है वहां से कैसे इंडिगेट होगा तो इन चीजों को भी आपस में समवेश करना जरूरी होता है अगर इन चीजों को आप समवेश करके अगर चलेंगे तो एक अच्छा सा निर्णे आप कर सकते हैं कि किस प्रकार से आप व्यवसाई का चुनाव करें अच्छा सार हम इसी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जैसे हमारे नो ग्रह हमारे पूरे बहचक्र में है और इनी को अगर दस्वे भाव से अगर हम किसी की तरह से रिलेशन आता है या सूरे दस्वे में होता है अलग अलग जो ग्रह एंप उपके साथ से हम कैसे प्रोफेशन बिसाइट रहेंगे अम सूरे लगन है चंदर लगन है सूरे लगन है इनको सुदर्शन का एक बार हम लोग मान लेते हैं और मानते हैं के तैंथ हाउस पे सबसे ज़्यादा जो इन्फिलेंस है सबसे ज़्यादा जो परभाव है वो सूरे का है और सूरे अगर वो शुब राशी के अंदर है शुब परभाव के अंदर है तो यहां पर बोलेंगे तो प्रशाशनिक ठेके दारी एमेले, गोर्मेंट से समब्धित काम, बिजली विभाग से समब्धित काम, जज, इस परकार की योगईता व्यक्तिव शीच में ज़रूर पाई जाएगी जी और सर इसी तरह से इगर चंदर्मा का प्रभाव हुआ दसम में चंदर्मा का अगर प्रभावेश चंदर्मा को माता का कारत मानए जाता है चंदर्मा का अगर ज़्यादा इंफ्लिएंच है अगर 10th house के उपर तो आप यह देखेंगे ओश्धियों से संबंदित विश्व आपके शराब से सम्बंदीत, दूद चावल के विवपार से सम्बंदीत, इन चीजों में वैक्तिव शेश जादा जाएगा. जी तो मॉंगल का प्रभाव आता है इसमें अगर मंगल का प्रभाव है तो एसे विक्तिविशीस दिखे गए हैं कि वो पुलीस विवाग के अंदर, सैनिक में, स्कोर्टी गाड के अंदर, या आपके जो पहलवान के छेत्र में, एथलीट्स के छेत्र में, वो ज्यादा तर पाई जाते हैं. जैसे हम मंगल को बोलते हैं कि ये सेना पती हैं, तो उसी से कारे से दरबान को. जी, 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 जी. जज हो सकते हैं, धार्मिक वक्ता हो सकते हैं, तो इस परकार के जो धर्म से रिलेटी चीज़े हैं, या फिर जो जग्यान बाठनेयाली चीज़े हैं, वहाँ पर उन चीजों का वो परतनित करते हुए नजर आते हैं. जी, जी, जी. जी, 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 आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, जैसे शुकर अगर सिचेशन के अंदर आगर आगए तो शुकर से क्या-क्या चीजों को देखेंगे? जी, जी, जी. जी, जी. जी, के एक व्यक्ति विशेश शारूख खान के जैसा है, जो कि नइम अन फेम कर रहा हैं, और दूसरा अगर बात करें तो एक व्यकति ऐसा भी है कि वो के नाट्रो को तक ही सीमीत रह गया, सीरियल तक ही सिमित रह गया अभी निए उसके भी अंदर लेकिन वह अपने अको आगे नहीं करा पाया तो शुकर कि अगर बात करें तो ब्यूटी पाइलर से संब्दित आपके ड्रेस डिजाइनिंग अपने ड्रेसों से संब्दित परफ्यूम से संब्दित इंटिरियर तो इलेक्रोनिक्स चीजे जो भी हैं वो सारा सारा राहू को इंटिगेट करता है तो हमें लोग एक तो देखते हैं कि राहू जो है वो चीजे कर रहा है दूसरा डॉक्टर के छेतर में भी अगर आद अब बोलें कि वो मैडिकल के लिए डॉक्टर में तो वहां पर भी तो उस सिच्वेशन को देखता है कि कुण सी चीजे कब क्लिक होती है और एक और चीज राजनीति के छीतर में हमने अगर बात करें तो कहीं ना कहीं आपका सूरे का और शनी का योगा योग है लेकिन एक सफल राजनीतिक होने के लिए राहू कभी एक अच्छा-चा-चा- जाता है वो कभी M A E L E MP नहीं बनेगा अच्छा सवाल किया और लुकूल देखा होगा कि अतहली तुना है इस पूर्स लाइन में जाना ना कि खिलाडी बनने के क्या जोग होते हैं सर तोड़ा मैं बताएंगे आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, देखे, खिलाडी बनेंगे कब, शरी की महाश्पेश्या सब बढ़िया अच्छे से होगी, जैवी होगा, उसका कारक है आपका मंगल, ठीक है, और थर्ड हाउस, थर्ड हाउस जो आपको इंटिगेट करता है, आपके प्राक्राम को करता है, आपके चीजों को करता है, तो हम कही न कहीं आप देखेंगे, लगन का संबन थर्ड हाउस, और थर्ड हाउस में मंगल की पोशन, और सूरे की पोशन, अगर अच्छे से अगर इंटिगेट हो रही है, तो व्यक्ति विशेश एक अच्छा अथलीट साबित होगा निश् से सरेंडर करना पड़ेगा, अच्छा सार, ऐसा भी हमने कई केसिस में देखा है, कि जो व्यक्ति विशेश है, उसका यहां पर जब तक हो रहता है, उसका काम इतना अच्छे से जमता नहीं है, लेकिन किसी भी तरह से अगर विदेश में चला जा जाता है, तो उसका कारेश वैसे यह तोपिक हम वैसे आगे लेंगे, लेकि मैं शंशेप में ज़रू बताना चाहूँगा, विदेश का पहले बोलते थे कि साथ समूंदर पार, अर्थात घर से दूर, घर से दूर, और कोई व्यक्ति घर से दूर रहता था, तो उसे बोलते हैं कि साथ समूंदर पार चला गया और वैक्ति विशी घर का भी नेरा नाई घाट का रहां, लेकिन अगर बात करें तो एक लाइव्यक जाने कौ एक लाइसटाइल बना लिया फिछ जलस बना लिया तो आफिक अगर बात करें अगर इMr. जो कि आपके विदिश यात्रों को इंटिगेट कर रहा है और कहां कहां वो संबंद बना रहा है इंज को हम दरूर देखेंगे प्रिफेर करेंगे सेवन्थ नाइंथ और ट्वेल्थ वाव प्रिफेर कारये शेत्र में इंसान का स्टेटस मिले गाया नहीं मिले गाया जहां वही रह जाएगा कि दश्यम बहाओ के उपर इनकिन ग्रहों का परवाव है इस ग्रह का दश्यम भाव के उपर ज्यादा परवाव है वो किसके नक्षत्र में बैठा हुआ है और कितनी डिग्री लिकर के बैठा हुआ है एक चीज अगर वो कुंडली में शुब इस्तिती के अंदर है ठीक है देखे अगर बिजनेस वेपार के अगर अल्टीमेट में बात करूं तो मेरे को मेरे को बैंक बैलेंस ज्यादा है कि तेंथ हास के ओपर शुबा शुब परवाव है या नहीं है उहां पर उसकी स्टिपेस का उन चीजों का बहुत अच्छी से का पता चरता है कुछ की सो में हुआ है जैसे मैंने बताया दशंभाव से लिकर के यदि थर्ड आउस तक 5-6 गिरों का अगर परवाव तो ऐस है वेक्ति कहिना कहीं है वो अपना सतनत रूप से अपना बिजनस कर तो भी सारी सारी चीजों को दिखना पड़ता है अब जैसे उधारन नार्था अगर मैं बात करूं शेर मार्केट का तो शेर मार्केट में अगर इंटिगेट करेंगे तो पंचव राव और सेकिंड हाउ तो इन चीजों को भी लेकिन अगर राव की पोजिशन ठीक नहीं है और ऐसा व्यक्ति शेर मार्केट के अंदर भी अपना सतनत रूप से बिजनस करने लगा तो हो सकता है कि शुवात के परणाम में उसे अच्छा रिजट मिले लेकिन एक दम में ही उसको फिद घाटा लग आपने एक वेफसाइ गलत चुना मेरे पास में बड़े सारे ऐसे लोग आते हैं पेशे से प्रफेशन से एज डोक्टर हैं लेकिन रात को गिटार बजाते हैं फाइस्टार हूटल के अंदर क्योंकि उनका पेशेंस हैं पूसता हूं मैं कि भाया आप ऐस प्रकार से क्यों करें घरालों जबड़स्ति करा दी में डोक्टर बन गए लेकिन पेशेंस तो मुझीशन है कि अपना मुझीक इंडस्ट्री की तरफ भी बहुत जाला प्रभावित हो रही है जी जी मुझीक मुझीशन बनने के सब क्या योग होते हैं सिंगर मुझीशन शायद एक ही चीज आपका फिल्म का है अभीने का है ठीक है तो वहां पर अगर बात करें अगर जैसे ऐसे सिंगर की अगर मैं बात कर रहा हूं तो कहीं ना कहीं लगन का संबन से के आउस से पलस टैंथ हाउस से जड़ूगा ऐसे सिंगर जो लोग वीवर्स हमारे इस वीडियो को देखेंगे उनको हर तरह से बहुत ज्यान भी प्राप्त होगा और अपनी आने वाली जिन्दगी के लिए कुछ सही कदम उठा सकेंगे और सर इसी के साथ मैं आपके बाणी को विलाम देना चाहूंगा और यदि आपको हमारा प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है और लगता है कि य मैं भी सीख रहा हूं और हमारे गुरुजी कहते थे कि मैं भी सीख रहा हूं अभी तक आया है और लन ओनी 10 परसंट तो मैं 11 परसंट कैसे सीख सकता हूं जो कहता है कि मुझे सब कुछ आ गया वो जुट बोड़ रहा है इस अंसार में कोई पून रोल नहीं है सीखना ही बड़ी से बड़ी हर नोटिमिकेशन आप तक पहुंचें अच्छा सर भी जो आपने हमारे इस पूरे वीडियो में जो कुछ नियम दिये तो मैं सर आप से रिक्वेस्ट करूँ हूं कि नियमों को थोड़ा सा हमारे को इस बार दुबारां से बता दे जो कि हमारे वीवर्स तो नोकरी की तरफ वेक्टि विशेश जाता है पलस शनी का चंदर्मा के ओपर ग्रिष्टी या जुक्ति होगी तो वेक्टि-विशेशन नोकरी की साइड चायेगा एक चीज़ा की तक यदि वेक्टि-विशेश से लेकर के रिक्न भाव तो ज़रूर्स पांच शे ग्रहो पढ़ेगी फिर उसके अनुसारों ने धार ने किया सकता है जी अब का बहुत है वह सकार जैसी राम करूजी जैसी रामसर जैसी रामसर जैसी रामसर जे आलजी